जब हम आज़ाद हुए थे तो कहते हैं कि सिलने की जो सुई है वो भी जापान से आती थी। आज हम लोगों का मंत्र है आत्मनिर्भरता का मंत्र। देश के सभी बच्चों को, युवा को आत्मनिर्भरता का मंत्र पता होना चाहिए। किसी भी सफल और असफल व्यक्ति के बीच में बस एक अच्छी आदतों का ही फर्क है। हमारी अच्छी आदतें व्यक्तित्व को निखारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। एक अच्छी आदत है कि हमें अपना काम स्वयं करना चाहिए, अर्थात आत्मनिर्भर बनना चाहिए। अगर हम अपनी आवश्यकताओं के लिए, छोटी-छोटी चीज़ों के लिए दूसरों पर निर्भर रख हो रहेंगे, या एक देश को ले लीजिए, अगर भारतवर्ष बाहर से चीज़ें मंगाता रहेगा तो हम पंगु हो जाएंगे, हम कभी भी इकोनॉमिकली नहीं उठ पाएंगे। आपने देखा है छोटे बड़े जानवर या पक्षी भी आत्मनिर्भर होते हैं, उन्हें भोजन के लिए किसी दूसरे पर आश्रित नहीं होना पड़ता, कोई दूसरा व्यक्ति उन्हें भोजन लाकर नहीं देता। वे शीघ्र ही अपने अधिकांश काम स्वयं करना सीख जाते हैं। तो मनुष्य निश्चित रूप से आत्मनिर्भर बन सकता है और एक देश भी निश्चित रूप से आत्मनिर्भर बन सकता है। हमें इसी परीक्षा की कसौटी पर पूरा उतरना है। तो हर बच्चों को, हर विद्यार्थी को हमें यही सिखाना है कि वो आत्मनिर्भर बने। जब भी वो काम सीखे, ए टू जेड काम उसको आना चाहिए। अगर उसने एक तिहाई, एक चौथाई काम सीखा है तो कभी भी उत, उस आत्मविश्वास से वो काम नहीं कर पाएगा।
परीक्षा में पास होने के लिए भी उसको ए टू जेड सब कुछ आना है और अपने जीवन में एक निश्चय करना है कि हम दूसरों पर ज़रूरत से ज़्यादा निर्भर ना हो। यही आत्मनिर्भरता आत्मविश्वास को संबल प्रदान करती है। हमें आत्मनिर्भरता के इस मंत्र को आत्मसात करना चाहिए। अपने बच्चों को और अपने युवा को ये बात सिखानी चाहिए कि भारतीय लोकल इज़ द बेस्ट. उसके लिए हम सभी को मिलकर प्रयास करना पड़ेगा, कर प्रयास करना पड़ेगा, कर प्रयास करना पड़ेगा।